जब 95 में मैं मिनिस्टर था यहाँ और Reliance ने मुंबई पुणे एक्सप्रेस हाईवे के लिए tender किया था और वो tender मैंने रिजेक्ट किया था। आज जब मुंबई में इस कार्यक्रम में मैं आया तो यही इन्वेस्टमेंट की याद मुझे आ रही थी। जब 95 में मैं मिनिस्टर था यहाँ और Reliance ने मुंबई पुणे एक्सप्रेस हाईवे के लिए tender किया था और वो tender मैंने रिजेक्ट किया था। उस समय धीरूभाई थे, वो भी मेरे ऊपर नाराज हुए और मेरे मुख्यमंत्री और सब नेता भी बहुत नाराज हुए। BALASAHEB THACKERAY उस समय थे, वो भी मुझे कहने लगे कि तुम ऐसा क्यों करते हो। तो मैंने उनको कहा था कि मैं पब्लिक से पैसे लाऊंगा और express highway, Worli Bandra sea link project, 55 flyovers बनाऊंगा। तो सभी लोग मुझे हंस रहे थे। तो उस समय मेरे मुख्यमंत्री Manohar Joshi जी थे, उन्होंने कहा कि नितिन, तुम अच्छा बोल रहे हो, मेरा विश्वास नहीं होता, पर केवल तुम बोल रहे हो तो ये करके देखो, मुझे नहीं लगता कि ये होगा, पर let us try for it. और तब मैं इन्वेस्टमेंट के लिए MSRDC की स्थापना हुई, जिसका मैं फाउंडर चेयरमैन था और संस्थापक था। और RC Sinha, जो उस समय additional chief secretary भी बाद में हुए और मेरे मैनेजिंग डायरेक्टर थे, हम दोनों मिलकर होटल की बात तो छोड़ो, छोटे छोटे फोरम पर जाकर बैग लेकर, लैपटॉप पर नया नया आया था, मेरी उम्र 36 साल की थी, तो chamber of commerce से इधर जाके प्रेजेंटेशन करते थे और कहते थे इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करो। वो दिन इसलिए मुझे याद आया कि उस समय हम इन्वेस्टर के पास जा रहे थे, आज इन्वेस्टर हमारे हाल आ रहे हैं, इसका मुझे समाधान होता है। और जब पहली बार 500 करोड़ रुपए के लिए हम, उस समय की बात कर रहा हूँ 96 की, हम कैपिटल मार्केट में गए और पहली बार हमको 1160 करोड़ रुपए बॉन्ड्स में रिसीव हुए, ओवर सब्सक्राइब हुए। दूसरे बार फिर हम लोग 650 करोड़ के लिए गए, फिर 1100 करोड़ रुपए मिले। तो ratan tata मुझे कहते थे कि तुम हमसे भी होशियार निकले।
क्योंकि हमें किसी को एक्सपेक्टेशन नहीं था कि ये पैसा पब्लिक मार्केट से इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए मिलेगा। मैं इन्वेस्टर के कॉन्फिडेंस के लिए यही उदाहरण बताना चाहूँगा कि Reliance ने कोट किया था 3600 करोड़, हमने उसको रिजेक्ट करके MSRDC के द्वारा पूरा किया 1600 करोड़ में, 2000 करोड़ बचाए। उसको मोनेटाइज किया maharashtra सरकार ने, उस समय मिले 3000 करोड़, और अभी एक डेढ़ साल पहले, एक साल पहले अभी मोनेटाइज किया ये दोनों हाईवे को, तो maharashtra सरकार को मिले 8000 करोड़। तो आप ही समझ लेना कि 1600 करोड़ के रोड को एक बार 3000 करोड़ में मोनेटाइज हुआ और अब 8000 करोड़ में मोनेटाइज हुआ। तो इंफ्रास्ट्रक्चर में इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न और इकोनॉमिक वायबिलिटी के बारे में सोचना ही बंद कर दो।